हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो के बारे में आपको दिखाऊंगा CRT TV का एक प्रॉब्लम। मैं ये किट पर सप्लाई दे दिया और आप खुद एक बार देख लीजिए इसका प्रॉब्लम। ये देखिए, वीडियो लेखा आने का बाद ये ऊपर से नीचे लाइन लाइन देखा जाता है और ऑडियो वीडियो कुछ भी नहीं आता है। ठीक है, मैं अभी तक वीडियो लाइन नहीं दिया है तो तब भी आपको एक बार वीडियो लाइन देख के देखूँगा। और इसका जो पीसीबी आप एक बार देख लीजिए इसका बैक साइड। ठीक है, आपको पीसीबी के बारे में सब कुछ दिखाऊंगा और बताऊंगा। ठीक है, और ये जो प्रॉब्लम रिपेयर करके आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों एक बार वीडियो लाइन देख के आपको दिखाता हूँ। ठीक है, अब देखिए जब वीडियो लाइन दे देता हूँ ये लाइन थोड़ा थोड़ा कट कट देखा जाता है। ठीक है, आप देख सकते हो इस तरह। जब वीडियो लाइन में वीडियो supply ऑफ कर देता हूँ तो ये लाइन स्ट्रेट देखा जाता है। दोस्तों आप देख सकते हो ये लाइन स्ट्रेट हो गया। तो ठीक है, मैं वीडियो लाइन ओपन करके ये प्रॉब्लम को रिपेयर करूँगा। तो आप अच्छा करके एक बार देख लीजिए ये जो प्रॉब्लम। ठीक है, तो दोस्तों आप देख सकते हो ऑडियो वीडियो लाइन में देख के रखा है और उसका बाद आपको दोबारा वीडियो supply दे के आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों जब मैं वीडियो लाइन दे देता हूँ इस तरह लाइन काट कर देखा जाता है और ऑडियो वीडियो कुछ भी नहीं ही आता है। ठीक है, तो दोस्तों ये कंपनी का नाम आ, ये मेरा एक दोस्त मेरा पास ये पीसीबी को भेजा है और इसका रिमोट भी नहीं है। ठीक है, और ये कौन सा कंपनी का ये आपको लास्ट में बताऊंगा, देखूंगा। तो दोस्तों इसलिए वीडियो शुरू से लास्ट तक देखिए। और ये जो बेस, ये स्मॉल नेक वाला बेस है और मैं जो पिक्चर ट्यूब पर चेक करता हूँ ये बिग नेक वाला बेस है। तो दोस्तों ये मैं कैसे कनेक्शन किया इसका ऊपर मेरे चैनल पर एक वीडियो है, आप चाहे तो वीडियो देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर लिंक देख के रखा है। तो दोस्तों आप खुद देख लीजिए, इसका ये प्रोसेसर IC है। ठीक है, तो दोस्तों ये जो प्रोसेसर IC इस पर यूज़ होता है और उसका बाद आप देख सकते हो यहाँ पर एक IC है जो डायरेक्ट ये IC पर ऑडियो वीडियो सिग्नल आता है और उसका बाद उस सिग्नल प्रोसेसर IC को दिया जाता है। और दोस्तों इस पीसीबी पर दो ऑडियो IC है और ये दो five volt eight volt regulator IC है और इस पर दो ट्रांजिस्टर है जो वोल्टेज को रेगुलेट करता है। ठीक है, और दोस्तों ये पीसीबी का जो पावर supply है ट्रांजिस्टर पावर supply है। और दोस्तों इसका जो ईएसटी है फोर जीरो वन फोर और जो टेन टेन ई होता है ये एस टी है, ठीक है। तो ये चाइना पीसीबी के अंदर जो जो सिस्टम होता है एक्चुअली इसका ऊपर सभी सेम ही है और इसका जो प्रोसेसर IC ये सेम अलग है अलग है, ठीक है। और इसका जो vertical IC seven eight zero four zero का IC है। दोस्तों ठीक है, फास्ट फास्ट इसका एक बार वीडियो IC ओपन करके देखूंगा। तो दोस्तों आप देख सकते हो इसका जो वीडियो IC जो ऑडियो वीडियो सिग्नल यहाँ पर आता है, ये IC को मैं ओपन किया, ठीक है। ये ओपन करने का बाद ये वीडियो वन और टू जो एक है सॉकेट है, और दोस्तों ये जो IC आप देख सकते हो ये ओरिजिनल IC है, ठीक है। ये IC को मैं ओपन किया। ये ओपन करने का बाद आपको सप्लाई दे के एक बार दिखाता हूँ और मैं भी देख लेता हूँ कि इसका कुछ फ़र्क आता है कि नहीं। दोस्तों अब देख लीजिए, मैं सप्लाई दे दिया और पिक्चर का ऊपर कोई फ़र्क नहीं है, ठीक है। तो तब भी आपको एक बार दिखाता हूँ। और अब देखिए ये जो वीडियो IC होता है इस पर आपको हल्का सा टच करना पड़ेगा। तो मैं जिस तरह टच करता हूँ तो आपको उंगली से टच करके देखूँगा पिक्चर पर फ़र्क क्या आता है। तो दोस्तों आप देख सकते हो पिक्चर पर बहुत फ़र्क आ जाता है, ठीक है। तो आपको एक बार डायरेक्ट ही देखूंगा, देखने की कोशिश करूंगा कि ये पीसीबी का टच करूंगा और, और उसका साथ स्क्रीन को आपको दिखाऊंगा। तो इसलिए मैं मोबाइल कैमरा को घुमा लेता हूं और आप एट ए टाइम फॉलो कीजिए। मैं पीसीबी पर टच करूंगा और स्क्रीन भी आपको दिखाऊंगा, ठीक है। आप देख सकते हो, ये देखिए ये वीडियो IC का ऊपर मैं जब टच करता हूँ, आप स्क्रीन पर फॉलो कीजिए, बहुत फ़र्क देखा जाता है, ठीक है। तो क्या लगता है एक्चुअली ये प्रॉब्लम कहाँ से होता है, ठीक है। तो दोस्तों लगता है कि इसका ये जो वीडियो IC होता है ये प्रॉब्लम हो सकता है, ठीक है। और इसका बायसिंग कुछ भी पार्ट्स प्रॉब्लम हो सकता है। तो ठीक है, ये जो IC ये कुछ भी चाइना पीसीबी से आप लगा सकते हो। तो ठीक है, मैं एक चाइना पीसीबी से ये IC को लगा के आपको दिखाऊंगा। दोस्तों फाइनली ये IC को मैं ओपन किया। ओपन करने का बाद एक पुराना चाइना पीसीबी से ये IC में लगाया, ठीक है। इसका नंबर सेम ही है। तो ये लगाने का बाद आपको सप्लाई दे के एक बार दिखाऊंगा, ठीक है। और मैं भी देख लेता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों अब आ, मैं पीसीबी को थोड़ा सा सेट कर लेता हूँ और थोड़ा सा सेट करने के बाद आपको दिखाऊंगा, लाइन देख के मैं सप्लाई दे देता हूँ।
और आप स्क्रीन पर एक बार फॉलो कीजिए, कुछ फ़र्क आता है कि नहीं। तो दोस्तों देख लीजिए ये वीडियो लाइन ये ओके हो गया और इसका जो कंपनी देखिए अल्ट्रा विजन का लिखा आ गया है। ठीक है दोस्तों। दोस्तों ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और ये चैनल पर नया है तो और इस तरह नया नया प्रॉब्लम के बारे में वीडियो आप देखना चाहते हो तो ज़रूर ये चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कर दीजिए। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों देखिए इसका पैनल बॉटम है, ठीक है, और पैनल बॉटम थोड़ा सा पुश करके देख लेता हूँ इसका बॉटम काम करता है कि नहीं। लगता है कि इसका पीसी बहुत पुराना है, बॉटम भी ख़राब हो सकता है। तो दोस्तों स्क्रीन पर फॉलो कीजिए, वीडियो ऑन पर जो ऑप्शन है आपको एक बार दिखाता हूँ, आप देख लीजिए। ये वीडियो ऑप्शन पर एक ऑप्शन मैं देख आपको दिखाता हूँ। ये देखिए इन थ्री पॉइंट फाइव एट लगता है कि इसका वीडियो Black &Whait आएगा। ठीक है, तो ये मैं कैसे रिपेयर करूँगा, मेरा पास तो रिमोट नहीं है, तो रिमोट से ही ऑप्शन को चेंज करना पड़ेगा। और ये पीसीबी का कौन सा रिमोट लगेगा तो इसका नॉलेज मेरा तो नहीं है। तो ठीक है, एक बार वीडियो लाइन दे के एक बार देख लेता हूँ। ठीक है, तो दोस्तों ये वीडियो लास्ट तक देखिए, आपका बहुत नॉलेज ज़रूर मैं दूंगा। ठीक है, तो वीडियो लाइन दे दिया और वीडियो सप्लाई दे देता हूँ एक बार। लगता है कि इसका पिक्चर Black &Whait आएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हो इसका पिक्चर Black &Whait है। तो दोस्तों Black &Whait का जो प्रॉब्लम होता है, इसके ऊपर मेरे चैनल पर दो तीन वीडियो है, वो वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे देगा, आप देख सकते हो। ठीक है, तो मेरा पास तो अभी रिमोट नहीं है क्योंकि रिमोट से इसको रिपेयर करना पड़ेगा। तो ठीक है, मैं थोड़ा सा ढूंढ के देखूंगा रिमोट, आ, कुछ भी रिमोट लगेगा कि नहीं। ठीक है, तो तब भी एक बार वीडियो प्ले करता हूँ। तो दोस्तों अब देख लीजिए इसका जो पिक्चर Black &Whait है। ठीक है, तो ये इसका प्रॉब्लम क्या है। तो दोस्तों ये प्रॉब्लम मेन पीसीबी से हो सकता है, लेकिन दोस्तों मैं स्क्रीन पर आपको दिखाया इसका जो मेगा हर्ट्ज ऑप्शन होता है वो चेंज हो गया है। ठीक है, तो रिमोट मिलेगा तो अच्छा होगा, नहीं तो ये पैनल से ही रिपेयर करना पड़ेगा। तो पैनल से रिपेयर करना बहुत टफ होता है क्योंकि इसका पैनल बहुत कुछ प्रॉब्लम हो गया है, ये बहुत पुराना पीसीबी है। तो ठीक है, मैं आपको बाद में दिखाता हूँ रिमोट ढूंढ के मेरा पास है कि नहीं है और कौन सा रिमोट लगेगा। ठीक है दोस्तों, ये वीडियो शुरू से लास्ट तक देखिए, आपका ज़रूर कुछ नॉलेज मिलेगा।
तो दोस्तों ये एक चाइना का रिमोट है, आप देख सकते हो। आ, ये रिमोट से ट्राई करके देखूंगा, ठीक है। फर्स्ट इसका मेनू बटन पुश करके देख लेता हूँ। तो दोस्तों देखिए इसका मेनू चार्ट ओके आ गया। तो दोस्तों ये चाइना का रिमोट है, ये मार्केट डबल एट आई सी का जो पीसीबी है वो पीसीबी का अंदर ये रिमोट काम करता है, ठीक है। तो ये बिल्कुल ओके काम कर रहा है, तो ठीक है, ये रिमोट से ही काम चल जाएगा, इसका black and white problem repair हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों इसलिए ये देखिए, ये जो रिमोट होता है, रिमोट के अंदर एक ऑप्शन आपको देखना होगा, ठीक है। आ, कुछ कुछ रिमोट का मेनू का आ, अंदर का मेनू का जो चार्ट होता है उसका अंदर ऑप्शन देखा जाता है, और ये रिमोट का जो ऑप्शन होता है, ये चाइना रिमोट का जो ऑप्शन होता है, आपको देखना होगा system bottom S Y S. ये आप ये जो येलो वाला बॉटम आप देख रहे हो, ठीक है, येलो वाला एस वाई एस सिस्टम का बॉटम, ठीक है। ये बॉटम दबाने का बाद वो जो मेगा हर्ट्ज का ऑप्शन वो चेंज हो जाएगा। आपको प्रैक्टिकली करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ स्क्रीन को, और उसका बाद ये देखिए दोस्तों ये कलर आ गया। आ, ये बिल्कुल कलर, ये जो ओरिजिनल कलर ये आ गया है, और इसका जो लाइट बहुत ज़्यादा हो गया कि थोड़ा ई एस टी को एडजस्ट करना पड़ेगा। तो आपको क्लियर करके दिखाने की कोशिश करता हूँ कि वीडियो लास्ट तक आप देखिए। ये देखिए, आप पिक्चर का राइट साइड ऊपर कोना वाला, कोना वाला फॉलो कीजिए, देखिए जिस पर पॉल लिखा है, ठीक है। ये देखिए नंबर मैं सिस्टम बॉटम बॉटम पुश करके चेंज करता हूँ, ठीक है। ये auto PAL N T S C five point five इस तरह चेंज होने लगता है। एक्चुअली ये जो ऑप्शन होता है ये अलग-अलग कंट्री का ऑप्शन होता है, ठीक है। इसका जो कलर सिस्टम होता है अलग-अलग कंट्री का अलग-अलग ऑप्शन से कलर आता है। तो दोस्तों इंडिया पर ऑटो और 5.5 मेगाहर्ट्ज़ से कलर आता है, ठीक है। ये ऑप्शन को आप फॉलो कीजिए, ठीक है। पॉल ऑप्शन और ऑटो ऑप्शन पर इंडिया पर कलर आता है, अलग-अलग कंट्री का ऑप्शन अलग होता है, ठीक है दोस्तों। ये आप ध्यान दीजिए, ये कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये अच्छा से अच्छा एक बढ़िया सिस्टम है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ये वीडियो में मैं लगता है कि आपको बहुत अच्छा लगा है और कुछ आपको ज़रूर मिला, ज़रूर सीखा है। तो दोस्तों आप ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ आप लाइक कर सकते हो, डिसलाइक भी कर सकते हो। और दोस्तों आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर फॉलो कीजिए, ठीक है, क्योंकि ये डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मैं एक टेलीग्राम चैनल और फेसबुक पेज लिंक देख के रखा है। आप टेलीग्राम ग्रुप पर भी ज्वाइन हो सकते हो आपका अपना प्रॉब्लम डिस्कस करने के लिए।